आगे बढ़ लेते हैं। राजधानी दिल्ली में मोदी केयर बनाम मोहल्ला क्लिनिक अब तेज हो गया है। केंद्रीय योजना Ayushman Bharat को रोकने के लिए bjp सांसद हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटा रहे हैं। हाईकोर्ट ने आम आदमी पार्टी को आईना दिखाते हुए कहा कि स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे के लिए आम आदमी पार्टी सरकार की ओर से किए गए काम जनता के लिए अपर्याप्त हैं। हाईकोर्ट ने कहा कि मोहल्ला क्लिनिक में अधिकतर अस्पतालों में मेडिकल किट की कमी है। इतना ही नहीं, हाईकोर्ट ने फंड की कमी होने के बावजूद दिल्ली सरकार द्वारा केंद्र से सहायता लेने से इनकार करने पर भी आश्चर्य व्यक्त किया।
देश में 36 में से 33 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में ये स्कीम लागू है, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण बात ये है कि दिल्ली में क्योंकि माननीय केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी की सरकार द्वेष की राजनीति करती है, इसलिए Ayushman Bharat से दिल्ली वासी वंचित है। वो योजना यहाँ पर आपकी सरकार लागू नहीं होने देती। इसीलिए दिल्ली में सातों सांसदों ने delhi high court का दरवाजा खटखटाया है। आज इस केस की सुनवाई थी। यहाँ पर दोनों माननीय जजेस ने दिल्ली सरकार से सवाल भी पूछे और बहुत कड़े सवाल पूछे कि दिल्ली में जो हेल्थ की, स्वास्थ्य की व्यवस्था इतनी चरमराती हुई स्थिति में है, तो ये केंद्र सरकार से आर्थिक मदद लेने में क्यों कतरा रही है माननीय केजरीवाल जी की आम आदमी पार्टी की सरकार।
तो bjp बनाम आम आदमी पार्टी देखने को मिला और सात जो bjp के सांसद हैं दिल्ली के चुने हुए, उनके द्वारा ही आपको बता दें कि हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की गई थी, जिस पर हाईकोर्ट सुनवाई कर रही थी। दिल्ली में प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के बारे में bjp का दावा है कि आम आदमी पार्टी अपने बदले की राजनीति की वजह से केंद्रीय योजना को रोक रही है। हालाँकि ये सीधे तौर पर जो दिल्ली की जनता है उस तक लाभ पहुँचने में आम आदमी पार्टी जो है वो रोड़ा खड़ी कर रही है।